डिंगरहेड़ी डबल मर्डर डबल गैंगरेप मामले में चार दोषी करार, छह बरी, 15 अप्रैल को सुनाई जाएगी सजा। परिजन फैसले से नाखुश, हाईकोर्ट में करेंगे अपील। आपको बता दें कि हरियाणा प्रदेश के बहुचर्चित डिंगरहेड़ी डबल मर्डर डबल गैंगरेप मामले में करीब साढ़े सात साल बाद पंचकुला सीबीआई कोर्ट ने फैसला सुनाया है। केस में 12 आरोपियों में से चार को कोर्ट ने दोषी करार दिया है, जबकि छह को बरी कर दिया गया। एक आरोपी अभी भी फरार है, जबकि एक की मौत हो चुकी है। वहीं आपको बता दें कि पीड़ित पक्ष ने फैसले पर निराशा जताई है तो वह पंचकुला सीबीआई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील करेंगे। सभी चार दोषियों को दोषियों को आगामी 15 अप्रैल अप्रैल को सजा सुनाई जाएगी। बता दें कि वर्ष 2016 में 24-25 अगस्त की रात को तावड़ू के गांव डिंगरहेड़ी केएमपी मार्ग के नजदीक एकांत में बने एक कोठे में रात में सो रहे परिवार पर बदमाशों ने धावा बोल दिया था। नाबालिग सहित दो महिलाओं के साथ गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया गया था। वहीं दंपति की हत्या की गई थी, जबकि एक ही परिवार के पांच सदस्य लोगों को घायल कर दिया गया था। मेवात क्षेत्र में इस सनसनी घटना से हड़कंप मच गया था, जिसके बाद स्थानीय पुलिस पर सवाल उठे तो तत्पर कार्रवाई करते हुए एसआईटी गठित कर दी गई थी। एसआईटी टीम ने जांच के दौरान दूसरे समुदाय के चार स्थानीय युवकों को आरोपी मानते हुए गिरफ्तार कर लिया था, जिनकी गिरफ्तारी होने से आरोपी पक्ष ने पुलिस की कार्रवाई पर सवाल खड़े किए और मेवात में तनाव का माहौल बना। दोनों पक्षों की ओर से निष्पक्ष जांच की मांग उठने लगी। इस हादसे में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुर्खियां बटोरी और सरकार ने जांच सीबीआई को सौंप दी। सीबीआई ने जांच में चार स्थानीय लोगों सहित करीब बारह लोगों को आरोपी बनाया। शुरुआत में गिरफ्तार किए गए चारों स्थानीय आरोपियों को कुछ दिन बाद जमानत मिल गई, लेकिन सुनवाई के दौरान फिर उनकी जमानत रद्द हो गई। तीन आरोपियों ने अदालत में समर्पण कर दिया, जबकि एक फरार हो गया। वहीं सीबीआई जांच में एक और आरोपी बनाया गया है युवक ने जो जिस युवक ने आत्महत्या कर ली। जांच के दौरान बाबरिया गैंग से जुड़े सदस्यों का नाम सामने आया, जिसमें छह को गिरफ्तार किया गया। पूछताछ में सीबीआई जांच के मुताबिक बाबरिया गैंग ने गैंग ने हादसे में अपनी संलिप्तता को स्वीकार किया था। सीबीआई ने बाबरिया गैंग के सदस्यों को आरोपी मानते हुए गिरफ्तार किया। करीब साढ़े सात साल तक मामले में सुनवाई के बाद बुधवार को पंचकुला सीबीआई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए विनय उर्फ लंबू, जय भगवान, हेमंत चौहान और अयान चौहान को दोषी माना, जबकि तेजपाल, अमित, रविंद्र, कमरजीत, संदीप और राहुल वर्मा को शक के अभाव ने कोर्ट ने बरी कर दिया, जबकि एक अन्य आरोपी अमरजीत पैरोल पर आने के बाद फरार हो गया, जिसकी गिरफ्तारी होनी बाकी है। वहीं आपको बता दें कि इस मामले में हादसे के बाद पीड़ित परिवार के तीन सदस्यों को मिली थी अस्थायी नौकरी अस्थायी नौकरी। इस हृदय विदारक घटना के बाद पीड़ित परिवार के लिए सभी मंचों से इंसाफ की मांग उठने लगी थी। पीड़ितों के लिए नौकरी न्याय के रूप में नौकरी की मांग उठी तो तीन सदस्यों को अस्थायी नौकरी दी गई, जिसमें एक महिला को महिला को भी शामिल किया गया था। पीड़ित परिजनों ने कहा है कि कुछ दिन बाद ही एक युवक की नौकरी हटा दी, जिन्हें आज तक दोबारा नहीं रखा गया है। आप देख रहे हैं तावड़ू से साहित्य मेवाती के साथ liyakatAliPatrkarNuh की रिपोर्ट।